हैरी केन भाई इंग्लैंड का टॉप स्कोरर है भाई विद 66 गोल्स। ब्राजील का टॉप स्कोरर है भाई नेमार विद 79 गोल्स। स्पेन का टॉप स्कोरर है भाई David Villa with 59 goals. Netherlands का टॉप स्कोरर है भाई अपना वैन पर्सी विद 50 गोल्स। ऐसे ही जीरो टॉप स्कोरर है भाई फ्रांस का। ऐसे ही अपना जर्मनी की तरफ से भाई क्लोज है top scorer of Germany with 71 goals. फिर आता है क्रिस्टियानो, ये बड़े बड़े कंट्रीज के टॉप स्कोरर है भाई फुटबॉल में। फिर आता है क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो पोर्चुगल का टॉप स्कोरर है, कितना कितने गोल सबको पता है, पूरी दुनिया का फुटबॉल का टॉप स्कोरर कौन है भाई इंटरनेशनल भाई सबको पता है रोनाल्डो। फिर आता है क्रिस्टियानो रोनाल्डो 30 साल होने के बाद, सिंस टर्निंग 30, 80 गोल ठोक चुका है, 80 गोल इन सबसे ऊपर। 30 साल होने के बाद भाई 80 गोल ठोक चुका है भाई। अच्छे से देख लो रोनाल्डो को, अच्छे से देख लो इस प्लेयर को, इस लेजेंडरी प्लेयर को भाई फुटबॉल को वापस कभी नहीं मिलने वाला, कभी चाहकर भी नहीं मिलेगा ऐसा प्लेयर रोनाल्डो। This man भाई is about to hit 40 भाई, ये ऑलमोस्ट 40 साल का होने वाला है, ये शायद इसको खुद नहीं पता है भाई। Look at this, look at this भाई, he is timeless, Cristiano Ronaldo is timeless. Last video भाई जो रोनाल्डो पे मैंने कवर किया था, रोनाल्डो को जब उसने 900 गोल ठोके थे, तो नीचे कमेंट सेक्शन में एक चीज आती भाई, हालैंड जिस स्पीड पे जा रहा भाई, he can break his record भाई। भाई अगर आप, this is legendary भाई, अगर आप 60 गोल ठोकोगे, मैं आपको शो करने की ट्राई कर रहा हूं कंसिस्टेंसी। हाँ प्राइम में हालैंड बहुत सही दिख रहा है, एम्बापे बहुत भाई समझो, एक आध दो चार तीन चार पांच छह दस साल की बात नहीं है, मगर आप 60 गोल लगातार 15 सीजन तक ठोकोगे, लगातार इन अ रो 60 गोल 15 सीजन, तब आपके जाके गोल्स होंगे 900। Ronaldo has, Cristiano Ronaldo has 901 goals. देखो भाई आप मानो ना मानो दिखता है, आप मानो ना मानो भाई वर्ल्ड क्लास प्लेयर है आज भी, ऑलमोस्ट 40, क्रिस्टियानो रोनाल्डो ऑलमोस्ट 40 साल का होने के बाद मैं स्टिल ये लाइन बोल रहा हूं, आज भी ही इज वर्ल्ड क्लास। आप मानो या फिर ना मानो भाई, he is one of the best player. जब बात आती है वर्ल्ड क्लास है भाई, जब बात आती है इन दी बॉक्स, बस भाई रोनाल्डो को आप अच्छे से बेस्ट यूज करो, बेस्ट यूटिलाइज करो भाई रोनाल्डो का। आप रोनाल्डो को, आप रोनाल्डो पर चांसेस क्रिएट करो with proper crossing, with proper proper passing भाई आज भी वन ऑफ द बेस्ट है, वर्ल्ड क्लास। जब बात आती है फिनिशिंग की, हेडर्स की, बॉक्स की, मूवमेंट भाई। और ये ये मैच में हुआ, ये कल के मैच में भी हुआ वर्सेस स्कॉटलैंड, और ये वर्सेस क्रोएशिया भी उठाओ, उठा, आप उठा के देखना भाई, आप रोनाल्डो को प्रॉपर क्रॉस दो, रोनाल्डो आपको गोल निकाल के देगा भाई, with his finishing, with his movements in the box, with his headers, aerial threat, set pieces, corner भाई, विद हिज शूटिंग। एंड भाई अगर ये सब ना कर पाए किसी मैच में अगर ये सब ना कर पाए तो भाई एटलीस्ट आपको स्पेस, अपने टीममेट को स्पेस क्रिएट करके दे दे, दे देगा भाई। अगर रोनाल्डो पिच पर खड़ा है, अगर वो खड़ा है, उसकी presence is enough. Centre backs, वो सेंटर बैक सांस नहीं ले पाएंगे भाई। अगर रोनाल्डो पिच पर खड़ा है भाई, वो कहीं से भी कभी भी किसी भी मिनट पर कहीं से भी गोल निकाल सकता है। ये डर हर बार एक सेंटर बैक के दिमाग में रहेगा। रोनाल्डो डिस्ट्रैक्ट करेगा, रोनाल्डो भाई टोस पे रखेगा सेंटर बैक को, अपने टीममेट्स के लिए इजी चांसेस क्रिएट कर सकता है, स्पेस क्रिएट करके दे सकता है टू शूट, मारो गोल निकालो, मैं देख रहा हूं, मैं स्पेस तुम्हारे लिए क्रिएट कर रहा हूं। Ronaldo is that important for Portugal. ठीक है भाई, ये तो अगर रोनाल्डो का टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक पर आने से पहले बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई रोनाल्डो से रिलेटेड, जो बहुत बातें बाहर आ रही है ऑलरेडी भाई। 2026 में रोनाल्डो को स्टार्ट करना चाहिए पोर्चुगल के लिए या फिर नहीं, या फिर बेंच से स्टार्ट करना चाहिए? आपके जो भी थॉट्स हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताना भाई। रोनाल्डो पर स्टार्ट करे 2026 वर्ल्ड कप में या फिर बेंच से आए, जस्ट लाइक स्कॉटलैंड जो कल के मैच में आया। अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में जरूर देना भाई। नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, William Saliba. Real Madrid भाई टारगेट कर रही है मूव फॉर नेक्स्ट समर भाई, for 23 years old Arsenal defender William Saliba भाई। William Saliba भाई जो मेरे हिसाब से भाई सेंटर, जो he is the Mbappe of centre backs भाई, ही इज दैट गुड भाई। जिस और ये इस प्लेयर को रियल मैड्रिड, रियल मैड्रिड अभी से इंटरेस्टेड नहीं है William Saliba में फॉर नेक्स्ट सीजन, नहीं भाई, रियल मैड्रिड पहले से इंटरेस्टेड थी William Saliba में। देखो यार रियल मैड्रिड ना, देखो मेरे हिसाब से Real Madrid this season already एक तो छोड़ो दो सेंटर बैक शॉट है। बात करते हैं Rudiger and Alaba max to max मुझे विद रियल मैड्रिड अपने टॉप पर, अपने बेस्ट पर दो से तीन साल दिख रहे, दो से तीन सीजन दिख रहा है। और अलाबा तो मुझे तीन तो नहीं दिख रहा भाई, अभी किसी भी हालत में तीन नहीं दिख रहा। बात ऐसी है नेक्स्ट जनरेशन के हिसाब से विद मिलिटाओ एक सेंटर बैक कौन होगा जो नाम बाहर निकल के आ रहा है, William Saliba भाई, जो बाहर नाम निकल के आ रहा है भाई, next centre back with Militao जो भाई अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स जो नेक्स्ट सीजन रियल मैड्रिड जिसके पीछे है, इंटरेस्टेड है, और most probably next season Real Madrid एक सेंटर बैक, एक ना एक best, one of the best centre back of next generation sign करके लाएगी ही लाएगी William Saliba भाई। देखो यार बहुत कम प्लेयर्स जो मुझे स्टार्टिंग से देखते आ रहे हैं उनको पता होगा भाई, बहुत कम प्लेयर्स जो मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है, बहुत कम प्लेयर्स मुझे ऐसा लगता है जो जिनको देख के समझ आता है भाई he was born to play for Real Madrid, ये बंदा पैदा हुआ था रियल मैड्रिड के लिए। एक था क्रूज, उसके बाद मुझे, उसके बाद जो मुझे लगा वो लगा बेलिंगम, जो उसकी मेंटालिटी है, और अब मुझे वो Saliba में वो चीजें दिखती हैं भाई, ये बंदा पैदा हुआ है फॉर रियल मैड्रिड, खेले ना खेले वो मुझे नहीं पता, ये मूव हो या फिर ना हो वो मुझे नहीं पता, बट ये बंदा इसके पास जो वो ऑरा है, जो टेक्निक है, जो फुटबॉलर है, मॉडर्न डे सेंटर बैक है, कंप्लीट सेंटर बैक है, सब कुछ है, हाइट है, स्ट्रेंथ है, वो मेंटालिटी है, सब कुछ है इस भाई। He was born to play for Real Madrid भाई। इस बंदे, he is so good, he is so so good भाई। एक कंप्लीट सेंटर बैक दिखता है भाई इसके अंदर। ऑलरेडी ही जस्ट 23 इयर्स ओल्ड भाई, 6 फुट 4 इंच का बंदा है भाई ये। ऑलरेडी एक modern modern day centre back दिखता है भाई। william saliba अपनी अलग ही लीग में भाई। स्टैट्स वाइज अगर मैं बात करूं भाई, is one of the best ball playing centre back in the world भाई, जिसको जिसकी रियल मैड्रिड को जरूरत भी है विद मिलिटाओ। रूडिगर जाने के बाद, अलाबा जाने के बाद विद मिलिटाओ रियल मैड्रिड को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या एक बॉल प्लेइंग सेंटर बैक की जरूरत है। william saliba भाई, he is one of the best ball playing centre back in the world भाई। ये बंदा गेम चलाता है, ये काम है, ये कंपोज्ड है with proper ball playing ability भाई। और इसके भाई वो सबसे एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है इस बंदे के पास, ये बंदा अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग है, जो मुझे हमेशा से मेरी एक जो कंप्लेंट रही है विद मिलिटाओ, स्ट्रेंथ, एक धक्का मारना तो सामने वाला गिरना चाहिए मुझे। एक ऐसा भाई, हम रामोस को देख के बड़े हुए हैं, पेपे को देख के बड़े हुए हैं भाई, एक ऐसा सेंटर बैक भाई, ही इज स्ट्रॉन्ग भाई, ही इज वेरी स्ट्रॉन्ग, 6 फुट 4 inch with proper strength, with pure strength भाई, जो किसी को भी फिजिकली डोमिनेट कर सकता है, चाहे वो हालैंड हो चाहे वो एम्बाप्पे हो, इसने दोनों को कर रखा है। Proper ball playing centre back with pure strength भाई। एंड सबसे इंपॉर्टेंट पोजीशनिंग, सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग भाई, इसको अलग ही खड़ा करती है, अलग अलग खड़ा करती है बाकी सेंटर बैक से भाई, which sets him apart from other centre backs centre backs the way he handles भाई one v one situation is crazy भाई। एक बहुत ही मैच्योर सेंटर बैक दिखता है, एक बहुत ही कंप्लीट सेंटर बैक दिखता है भाई। प्रॉपर गेम रीडिंग है, अवेयरनेस है, पोजीशनिंग है, डिसीजन मेकिंग है, कब चढ़ना है, कब घुसना है, कब रुकना है, कब वेट करना है, कब पास खेलना है, कब बॉल को होल्ड करना है भाई। ही इज बहुत ज्यादा कंप्लीट यार, he is too good and his last last ditch tackling is just unreal. ठीक है भाई, ये तो हो गया saliba. थोड़ा सा मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया किस लेवल का टैलेंट है। मेरे ख्याल से saliba से ऊपर का प्लेयर इस समय मुझे कोई नेक्स्ट जनरेशन के हिसाब से सेंटर बैक मेरे लिए कोई नहीं है भाई। वेंडाइक वुंडाइक मैंने बोला, नेक्स्ट जनरेशन के हिसाब से बात कर रहा हूं फॉर रियल मैड्रिड, मुझे saliba से बेटर कोई नहीं लगता। अब बात ऐसी है, क्वेश्चन सबसे बड़ा क्या खड़ा होता है, क्या saliba आएगा? क्वेश्चन क्या खड़ा होता है, क्या आर्सेनल बेचेगी? क्वेश्चन ये होता है भाई। ठीक है, रिपोर्ट्स आ रही, ठीक है, कोई बहुत रिपोर्ट्स आते हैं रिलेटेड टू रियल मैड्रिड। बात ऐसी है भाई, तीन बहुत बड़े रीजन मुझे दिखते हैं saliba. देखो यार, पहले पहला रीजन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। I think मुझे जो पर्सनली लगता है, आई थिंक यस saliba के आने के चांसेस बिल्कुल है। पहली बात, पहला पहला रीजन रियल मैड्रिड है। रियल, कम ऑन यार, पता है सबको पता रियल मैड्रिड भाई, ठीक है। अब रियल मैड्रिड अगर आपके लिए आ रही है तो भाई किसी भी प्लेयर का अंदर से वो मन हो जाएगा, हाँ भाई रियल मैड्रिड आई है, ये एक बार आएगी फिर नहीं आएगी। ये रियल मैड्रिड, एक बार अगर मिलिटाओ के साथ कोई और सेंटर बैक खड़ा हो जाएगा फॉर फ्यूचर तो मेरा चांस खत्म। रियल मैड्रिड है पहला रीजन, सबको पता है, बहुत बड़ी चीज है, ग्लोरी है, ठीक है, बहुत बड़ा पुल है। सेकंड रीजन भाई फ्रांस, फ्रांस टीम, आधी आधी फ्रांस टीम रियल मैड्रिड के, आधी फ्रांस टीम रियल मैड्रिड के पास है यार। आपके भाईचारा, आपके दोस्त बंधु, आपका मन पर, आपका टाइम पास, आपके फ्रेंड्स, सब कुछ यहाँ पे, आपका घर बार, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ठीक है। ये दो बहुत बड़े रीजन है, बहुत बड़ा रीजन है भाई, फ्रांस टीम वाला बहुत बड़ा पुल होता है, ठीक है। थर्ड रीजन जो मुझे लगता है यार, देखो आर्सेनल ज्यादा टाइम तक saliba जैसा टैलेंट होल्ड नहीं कर पाएगी भाई। मैं डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहा हूं आर्सेनल की, saliba बहुत बड़ा टैलेंट है, आर्सेनल बहुत बड़ी टीम है, but but the thing is Arsenal का परफेक्ट टीम है, परफेक्ट प्रोजेक्ट है, परफेक्ट कोच है, परफेक्ट टीम बन चुकी है, सब कुछ है, बट भाई आर्सेनल को जीतना पड़ेगा, आर्सेनल को ट्रॉफीज जीतनी पड़ेगी भाई। He is just 23 years old भाई, Arsenal needs to win trophies भाई। अगर ऐस, अगर saliba जैसा प्लेयर रोकना है फॉर लॉन्ग टर्म, आपको ट्रॉफीज जीतनी पड़ेगी, एक तो जीतनी पड़ेगी भाई। That's all for this video. अब आप अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में जरूर देके जाना भाई। आपके हिसाब से नेक्स्ट जनरेशन के हिसाब से सेंटर बैक विद मिलिटाओ कौन सा बेस्ट रहेगा? मेरे लिए saliba, आपके लिए कौन, जरूर देके जाना। अपने थॉट्स saliba पर जरूर रखना। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने आपसे पूछा भाई, वर्ल्ड कप 2026 रोनाल्डो को स्टार्ट करना चाहिए या फिर बेंच से आना चाहिए या फिर शायद सिलेक्ट ही नहीं करना चाहिए? जो भी आपके थॉट्स है related to Ronaldo World Cup, World Cup 2026, Saliba. That's all for this video. I hope आपने ऑलरेडी वीडियो को लाइक, चैनल को subscribe, I hope, I hope, I hope आपने कर दिया होगा भाई। That's all for this video. I will see you very soon. Thank you.